Dear students, welcome to Gate Smashers. इस वीडियो से स्टार्ट करने जा रहे हैं हम all pair shortest path. इसके अंदर हम बात करेंगे Floyd Warshall Algorithm की। तो इसको मैं दो तीन वीडियोस में कवर करवाऊंगा क्योंकि काफी लेंथी टॉपिक है, लेकिन each and every important point, जितने भी पॉइंट्स हैं guys, each and every point आपको बहुत ही डिटेल में विद एग्जांपल एक्सप्लेन करूंगा, ताकि आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी एग्जाम, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, इवन इंटरव्यूज में भी कुछ भी पूछ लें आप इजीली आंसर कर सकते हो। तो गाइज फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने नहीं किया। यूट्यूब एनालिटिक्स पे मैंने चेक किया था कि 60% यूजर्स हैं जो वीडियो को देखते हैं, लाइक भी करते हैं, लेकिन वो सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो मैं भी जल्दी में होंगे, लेकिन अब आपको करना क्या है, सब्सक्राइब जो है वो याद से करना है और शेयर करके औरों से भी करवा सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं all pair shortest path को। पहले समझते हैं कि यार ये प्रॉब्लम है क्या। तो अभी हमने इसके जो कंपैरेटिवली पहले प्रॉब्लम डिस्कस की थी वो थी सिंगल सोर्स shortest path, जिसके अंदर हमने dijkstra algorithm के बारे में भी डिस्कस किया, each and every important point आपको बताया, साथ ही साथ बेलमैन फोर्ड के बारे में भी डिस्कस किया। दोनों ही वीडियोस का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वहां पे हमने क्या देखा कि लेट्स से अभी तक हमारे पास क्या था कि यार एक सोर्स है और मेरे पास मल्टीपल डेस्टिनेशंस है। आप इस तरीके से बोल सकते हो सिंगल सोर्स shortest path का मतलब क्या है, एक सोर्स है, उस सोर्स से मुझे बाकी के सारे नोड्स पे जाना है विद shortest path. डायरेक्ट नहीं, आप किसी के थ्रू भी जा सकते हो, ये जस्ट आपको दिखाने के लिए है कि हम लोग करते क्या है, एक सोर्स है, बाकी के सारे आपके क्या है एक तरह से डेस्टिनेशंस है, बाकी के क्या है एक तरह से डेस्टिनेशंस है। तो सेम सोर्स से, एक ही सोर्स से आपको सारी जगह पहुंचना है विद shortest path. अब यहां पे कहानी में थोड़ा सा ट्विस्ट है, और वो क्या कहता है कि यार मेरे पास लेट से इसी तरीके से कोई ग्राफ दिया हुआ है, अब हमने करना क्या है, जैसे ये मेरा एक सोर्स मैंने मान लिया, यहां से मुझे shortest path फाइंड आउट करना है बाकी सारी नोड्स का। लेकिन ये करने के बाद, या आप ये भी कह सकते हो कि इसके अलावा यहां से तो हो गया, अब दूसरे वाले नोड से भी मुझे shortest path बाकी सारों का, फिर तीसरे वाले नोड से भी मुझे shortest path बाकी सारों का, चौथे वाले से भी पांच, मतलब आपको हर एक पेयर में, हर एक पेयर में आपको shortest path फाइंड आउट करना है। That's why it is all pair shortest path. तो यार सिंगल सोर्स में तो बहुत सिंपल से कहानी थी कि यार एक सोर्स है, सारी जगह पे पहुंचना है विद द shortest path. तो उसमें हमने जो dijkstra algorithm को यूज किया वो आपका जो है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या लेता था, ई लॉग बी। कैसे लेता था ये ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, क्योंकि इसमें दोबारा से सारी कहानी नहीं मैं बता सकता। तो यहाँ पे हम डिक्रीज की वाला फंडा यूज करते थे, वो लॉग ई, और यहाँ पे हम ई टाइम्स हर एक एज को हम क्या करते थे उसको रिलैक्स करने की कोशिश करते थे, तो इसीलिए ई लॉग we time बनता था। अब अगर आपके दिमाग में आ रहा हो या कई बार इंटरव्यू में कहीं पे भी आपको पूछ लेते हैं कि यही टेक्निक आप इस पे भी लगा सकते हो ऑल पेयर पे, मतलब एक सोर्स से बाकी सब, बाकी सारी जगह पहुँचने में ई लॉग वी टाइम लगा। तो अब ऑल पेयर का मतलब क्या है कि लेट्स से अगर एक सोर्स से बाकी जगह पहुँचने में ई लॉग वी टाइम लगा तो फिर दूसरे पे भी, फिर तीसरे पे भी लगा लो, चौथे पे भी लगा लो, पांच, मतलब सारे नोड्स पे यही फंडा अगर आप अप्लाई करते हो तो आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो एक नोड से बाकी जगह पहुँचने में तो ई लॉग वी है। अब आपको यही फंडा, यही सिंगल सोर्स आपको सारे नोड्स पे लगाना पड़ेगा, क्योंकि अब आपको ऑल पेयर शॉर्टेस्ट निकालना है हर एक नोड का एक दूसरे से मिनिमम। तो इसीलिए फिर आप इसको we times चलाओगे। कितने टाइम्स चलाओगे? We times. तो अगर आप इसको we times चलाओगे तो अब आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी बन जाएगी? V E log V। और वर्स्ट केस में आप ये भी बोल सकते हो कि यार जो ई की वैल्यू है, अब आपको पता है कि सिंपल ग्राफ में अगर हम बात करें ई की वैल्यू वर्स्ट केस में कहां तक जा सकती है? We square तक जा सकती है, क्योंकि नंबर ऑफ एजेस अगर हम बात करें आपको निकालने हैं तो n into n minus one divide by two हम जनरली निकालते हैं, जो कि हमारा कंप्लीट ग्राफ होता है। तो आपकी तकरीबन तकरीबन v square number of edges हो सकती हैं। V ऑलरेडी है ही, लॉग वी ऑलरेडी है ही, तो ये कितना बन गया? V क्यूब लॉग वी बन जाएगा। मतलब अब आपको कहीं पे भी पूछ लें कि यार अगर सिंगल सोर्स shortest path वाला फंडा ऑल पेयर पे लगा दें, dijkstra को अगर हम लगा दें फॉर एवरी नोड, तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी बन जाएगी? V cube log v बन जाएगी। ठीक है, ये आपका पॉइंट नंबर वन हो गया। दूसरा, अगर आपको पूछ लें कि यार चलो बेलमैन फोर्ड लगा दें, ठीक है, बेलमैन फोर्ड भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये नेगेटिव वेट जो है, जब नेगेटिव वेट आते हैं तब ये गड़बड़ा जाता है इसका सिस्टम। तो बेलमैन फोर्ड अगर हम लगाएं तो बेलमैन फोर्ड भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, उसमें टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी थी? VE, ऑर्डर ऑफ VE। अब यही आपको एक सोर्स से, मतलब एक नोड से बाकी जगह पहुँचने में वीई टाइम लगता है। अब हम यही फंडा सारों नोड पे, सारी नोड्स पे लगाएँगे तो ये वी टाइम्स लगाना पड़ेगा, तो यानी वी स्क्वायर ई बन जाएगा। और ई की वैल्यू वर्स्ट केस में ऑलरेडी बता रहा हूं कि कितनी बन जाती है, वी स्क्वायर तक जा सकती है। तो v square into v square आपका क्या बन गया, वी की पावर फोर। तो दूसरा पॉइंट भी अब आपके दिमाग में आ जाएगा, या आपको कहीं पे भी पूछ लें कि बेलमैन फोर्ड अगर हम ऑल पेयर shortest path के फंडे पे लगाते हैं तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी v की पावर फोर बन जाएगी, और अगर हम लगाते हैं dijkstra v cube log v, दोनों ही ज्यादा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हैं। तो हमें एक ऐसा सोल्यूशन चाहिए जो इस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस कर सके। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे कि यार ये अप्रोच कौन सी यूज करते हैं, ग्रीडी अप्रोच जो है वो कहीं ना कहीं यूज करते हैं। अब हम लोग बात करेंगे dynamic programming की। ऑलरेडी मैंने बहुत सारी प्रॉब्लम dynamic programming की आपको करवा रखी है। नेक्स्ट अब आने वाली है अब ऑल पेयर shortest path, जिसके अंदर हम Floyd Warshall Algorithm को यूज करेंगे और इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो रिड्यूस करके वी क्यूब कर देंगे। कैसे करेंगे वो अभी फर्दर वीडियो में पता लग जाएगा। वी क्यूब कर देंगे which is less than this one as well as this one. तो कैसे करेंगे, कैसे काम करता है, इसके लिए नेक्स्ट वीडियो को आपको चेक करना पड़ेगा। Thank you.